सब्सक्राइब करें रीबो क्लासेश चैनल को और बेल इकन को दबाएं लेटेस्ट एडुकेशन वीडियो सबसे पहले देखने के लिए 93 In this question it is saying that a car travels a distance of 300 km at a uniform speed If the speed of the car is 5 km per hour more it takes 2 hour less to cover the same distance Find the original speed of the car Given क्या है इस question में कि 2 points है A और B और इस दोनों के बीच में difference कितना है 300 km का अब कह रहा क्या दो speed से हम travel करते है और दोनों के बीच में difference कितना है मानलो यह S1 और S2 है दोनों के बीच में 5 km per hour का difference है 5 kmph का difference है और इस difference के कारण जो time में difference आया है वो कितना है 2 hours का ठीक है तो कुछ भी नहीं करना है 300 को 2 ऐसे number में break कर लो जिसका multiple हो 300 से सोनों वो हमें speed बताएगा जैसे मानलो इसको हमने लिख दिया 25 और 30 25 और 30 का LCM कितना होता है 150 ओबियस ही बात है 150 अगर LCM है तो 300 भी इसका common multiple होगा अब ऐसा मैंने क्यों किया है अगर मैं 25 की speed से चलता तो 300 travel करने में हमें कितना time लगता 12 hours से सोनों और 30 के speed से travel करता हम तो मुझे 300 किलोमेटर travel करने में कितना time लगता 10 hours और दोनों के बीच में gap कितना है 2 hours का से सोनों जो की question में भी वही पूछ रहा कि तो हमारी initial speed क्या हो जागी 25 किलोमेटर पर hour तो answer हमरे कौन सा होगा 1 simply क्या करना है आपको जैसे ही question दिखे उसको factor देख लो factor का clue भी speed में कैसे break करना है वो आपके options के थूरू दिख रहा है आपको यहाँ पर 25 है 20 है 24 और 28 तो 24 और 28 तो factor कभी 300 का break करी नहीं सकते तो बचा कितना 25 और 20 thanks for watching the video